नमस्कार आप देख रहे हैं Public Views इंडिया और मैं उके साथ जिते इंद्र शुक्ला बात करेंगे जेन्यू विश्वित द्याले की जहां स्वामी विवेका नंद की मूर्ती पर लिखा जाता है भगवा अब जलेगा इस समय हमाय साथ नेहा शालनी दुआ जी मैम जुड़ी हो बाता भगवा अब जलेगा तो ये उनकी मानसिक्ता दिखाती है कि उनको भगवा से या हिंदुस्तान के तिरंगे से कितनी नफरत है कि हर बार कोई भी बवाल अगर उठता है तो सिरफ जेन्यू से उठता है और किसी उनिवस्टी से नहीं उठता अगर आपको फीज को ले विवेका नंजी ने बनाया और आज हम स्वामी विवेका नंजी को विश्व गुरू के रूप में लेते हैं आप उन गुरू का अपमान कर रहे हैं आपने सिरफ ये ने लिखा कि भगवा जलेगा आपने उनकी मूर्ती को भी तोड़ा और ऐसे शब्द जिनका प्रयोक करन कैमरे के सामने उचित नहीं है ऐसे शब्द वहां के चात्रों ने लिखे पहली बात तो वहां के चात्री नहीं है 20-20 साल से पड़े वे वहां के 20 साल के जब वह आए थे तब थे आज वह 45 बंदे हैं जो अपने आपको वहां का स्टूडेंट बताते हैं वह यूनियन के ली जाते हैं कि हम शर्मिंदा हैं तो ऐसी बाते जो हैं वहां जो है ऐसे लोग मौजूद हैं जो वहां के बच्चों को जो और स्टेट से बच्चे आते हैं या स्टूडेंट्स आते हैं वहां पर आतंकवादी या देश विरोधी गतिविधी करने के लिए वह शिक्षा का जहां पर यही शिक्षा दी जाती कि किस तरीके से भगवा को के खिलाफ और किस तरीके से बीजेपी के खिलाफ या किसी भी मतलब जो तिरंगे के खिलाफ बाते कैसे की जा सकते हैं यहां वहां पर यही शिक्षा दी जाती हैं कोई इंगलेश इंदी एकोनॉमिक्स या पॉ है इंस सब की जेब से दे रही है तो यहीं तो नुकसान है आप लोगों को यह क्यों ने समझ current अप्लोगों को यह क्यों ने आप लोग वहां बैठ की कुछ ऐसे ही ऐख्यूसर होते हैं जो वहाँ पर बैठे हैं जेनियू में और भगवा के खिलाफ, देश के खिलाफ और तिरंगे के खिलाफ बाते करते हैं को यहीं इस हैं एसी भाता हैं कि बहुति नियुक्षी और कि कि अगेश ही कर रहे हमें शरकार भी तो पीछे हो जाती है यह सारा विरोथ किया जाता है वह कैत्रम गरीबी के आवाज उठाए हिसे नियुमें सब गरीब दिखाई देते हैं अदर कॉलेजिस भी हैं दिल्ली में खालसा कॉलेज है जितने भी कॉलेजिस हैं अदर कॉलेजिस भी उन्हें जेन्यू में ही गरीबी क्यों दिखाई देते हैं और सारा गरीब क्या जेन्यू में पढ़ता है और कहीं नहीं पढ़ता है इंजीन तो यहां किसकी गलती है सरकार अब बहुत कड़े कुछ पुक्ता कदम उठाएगी मुझे पूरा यकीन है जिस पे आगे से आपको मेरे ख्याल से जेनियों में इस टाइप की बाते सुनने को नहीं मिलेंगी मैं सबसे बड़ा सवाल स्वामे विवेका नंग का ना किसी पंच से ले ना दे ना ना पाटी से ना किसी जाती से ना धर्म से वो हमेशा एक विचारक रहे फिर भी उन्हें टागेट किया क्यों तो कह रही हो कि वो एक विचार धारा है आप इन लोगों का दिमाग ये खराब कि आ जाओंगी तो मतलब मैं वो हो गई या मैं आरे सेस्की वो सपोर्टर हूं या मैं मोधी भक्त हूं ऐसा नहीं होता भगवा रंग से आपको इतने नफरत है मतलब देश के तिरंगे से भी आपको नफरत है तो आप ये देश खोड़के दूसरे देश चले जाहिए ना आजादी भी मांगते हैं वो बार बार आजादी मांगते हैं आजादी है ना जो जो पाकिस्तन जो यही आजादी है